हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं centroid of a triangle. Centroid क्या होता है ये जानने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि Median क्या होता है, राइट। पहले Median सीखते हैं फिर Centroid की बात करेंगे। तो सबसे पहले देखिए, मान लीजिए हमारे पास एक Triangle है, यहां देखिए Triangle एबीसी, ठीक है, Triangle एबीसी हमने बनाई। अब देखते हैं इसमें Median क्या होता है। सबसे पहले बीसी का मिड पॉइंट ले लीजिए, मान लीजिए हमने ले लिया मिड पॉइंट डी, ठीक है। मैं Median बनाना सिखा रहा हूं पहले कि Median ले लिया, पॉइंट ले लिया हमने डी। अब सामने वाले ए वर्टेक्स को डी से जोड़ दीजिए, डी हमारा मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट को सामने वर्टेक्स ए से हमने जोड़ दिया तो ए डी हमारा क्या बन गया, Median बन गया। तो Median कैसे बनता है, वर्टेक्स को सामने वाले मिड पॉइंट से अगर जोड़ दिया जाए तो Median बन जाता है। इसी तरीके से मान लीजिए यहां पे हमने बनाना हो, ये ई हमने मान लीजिए मिड पॉइंट ले लिया तो बीई Median हो गया। और यहां पर अगर एफ पॉइंट हो, यानी कि अगर एफ सी से मिला दें तो सी एफ Median हो गया। तो तीन Median बनाए हमने, तीन Median कौन कौन से, एक ए डी Median, एक बीई Median और एक सी एफ Median. अब देखिए सभी Median सेंटर में एक ही पॉइंट पे मिल रहे हैं, सभी मीडियंस कहां मिल रहे हैं, एक ही पॉइंट पे मिल रहे हैं, और यही पॉइंट हमारा क्या होता है, Centroid होता है। तो ये पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, Centroid बोलते हैं। अभी क्लियर हुआ, यानी कि point of concurrence of medians, जहां पे सभी पॉइंट्स, जहां पे सभी मीडियंस एक पॉइंट पे मिलते हैं उस पॉइंट को क्या बोलते हैं, हम Centroid बोलते हैं। तो अभी तक ये क्लियर हो गया कि Centroid क्या होता है। तो Centroid है जहां पे सारे मीडियंस मिल रहे हैं। तो अब हमें इस Centroid को निकालना कैसे है वो मेथड देखते हैं। मान लीजिए इधर देख लीजिए, इस Triangle पे हमारे को पास एक एबीसी Triangle है जिसमें ए के कोऑर्डिनेट्स थ्री माइनस फाइव दे रखे हैं, बी के कोऑर्डिनेट्स माइनस सेवन फोर और सी के कोऑर्डिनेट्स टेन और माइनस टू। और हमें बोल दिया जाए कि Centroid निकालो। तो Centroid क्या होता है, जहां पे सभी मीडियंस मिलते हैं। तो वो पॉइंट तो है, लेकिन फॉर्मूला याद रखना है बेटा। Centroid निकालने का फॉर्मूला क्या है, ये देखिए, x one plus x two plus x three by three, y one plus y two plus y three by three. अब यहां पे एक बात ध्यान रखनी है, एक्चुअली क्या होता है, जैसे यहां पे हमने ये देखा कि ये Centroid है, Centroid निकालने का मतलब है, मान लेते हैं ये पॉइंट P है, तो Centroid मतलब जब भी निकालने को बोल रहे हैं तो मतलब इसके हमें कोऑर्डिनेट्स निकालने को बोला जा रहा है। Centroid निकालने का मतलब कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं, किसके निकालने हैं, coordinates of point P।
यानी कि ये जो पॉइंट P जिसको हम centroid बोल रहे हैं उसके क्या निकाल रहे हैं, कोऑर्डिनेट्स। तो ये कोऑर्डिनेट्स निकालने का फॉर्मूला है। अब ध्यान से देखिए, अब x1, x2, x3 क्या लेना है ये भी ध्यान से देख लेते हैं। मान लीजिए जैसे a के कोऑर्डिनेट्स थ्री माइनस फाइव है ना, तो ये हमने ले लिया x1, y1, तो यहां से आइडिया हो जाएगा ये है x2, y2 और ये तीसरे वाला x3, y3। तो बस यही फॉर्मूला हमने यूज करना है। अब x1 की वैल्यू क्या है, x1 की वैल्यू है थ्री, x2 की value minus seven, right, x3 की value ten divide by three comma, अब इधर से y coordinate निकल जाएगा minus five plus y two की वैल्यू फोर और y three की वैल्यू कितनी है माइनस टू। बस एक थोड़ी सी कैलकुलेशन है और बहुत ही आसान मेथड है इसे निकालने का। अब देखिए थ्री ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो ये बन गया हमारे पास। इधर से माइनस फाइव, माइनस फाइव के बाद प्लस फोर और प्लस माइनस माइनस। चलिए आगे चलते हैं। Ten plus three thirteen, thirteen minus seven six, यहां पे लिख रहे हैं बेटा सिक्स और नीचे क्या आएगा थ्री। इधर देखिए माइनस फाइव और minus two minus seven, minus seven plus four करेंगे तो माइनस थ्री, थ्री से कट गया टू, ये थ्री से कट गया वन, यानी कि फाइनल आंसर क्या आया टू माइनस वन। यानी कि जो हमारा centroid, यानी कि यहां पे नजर आ रहा है पॉइंट पी, तो पॉइंट पी centroid के कोऑर्डिनेट्स क्या आए हमारे पास टू और माइनस वन, यानी कि उसका एक्स कोऑर्डिनेट टू है, वाई कोऑर्डिनेट क्या है माइनस वन। तो अब फाइनली हमें याद क्या रखना है, सबसे पहली चीज centroid क्या होता है, जहां पे सभी मीडियंस मिलते हैं, राइट। और मीडियंस क्या होता है वो भी आपको सिखाया इसी वीडियो की स्टार्टिंग में। तो जब हमें ये पता चल गया कि मीडियंस जहां मिलते हैं वो centroid होता है, centroid निकालने का फॉर्मूला याद करना है। Centroid निकालने का फॉर्मूला मतलब centroid जो कि एक पॉइंट है उसके कोऑर्डिनेट्स निकालेंगे, और उसके कोऑर्डिनेट्स कैसे निकलेंगे, x one plus x two plus x three by three, ऐसा करने से x coordinate निकल जाएगा। y one plus y two plus y three by three करेंगे तो y coordinate निकल जाएगा। तो ये एग्जाम्पल हमने करी जिसमें तीनों पॉइंट्स हमारे पास थे और तीनों पॉइंट्स को यूज करके हमने यहां पे फाइनल आंसर क्या निकाला, टू माइनस वन। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कि centroid क्या होता है। बस आप हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर करते रहें। Thank you so much.